सांसद कार्तिकेय शर्मा ने परशुराम महाकुंभ को संबोधित करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत का कद लगातार बढ़ रहा है। सांसद कार्तिकेय शर्मा ने कहा कि आज दुनिया में भारत का डंका बज रहा है और देश में पीएम मोदी गरीबों का कल्याण कर रहे हैं।
कुछ सीखने का मौका मिला, जो कुछ समझ
तो बता दें कि भगवान परशुराम महाकुंभ का आयोजन किया गया, जिसमें सांसद कार्तिकेय शर्मा ने इस कार्यक्रम को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि दुनिया में आज भारत का डंका बज रहा है, पीएम मोदी के नेतृत्व में भारत का कद बढ़ा है, पीएम मोदी गरीबों का कल्याण कर रहे हैं। ये तमाम बातें सांसद कार्तिकेय शर्मा ने इस कार्यक्रम को संबोधित करने के दौरान कही।
सार्वजनिक जीवन में आए आज लगभग छह महीने हुए हैं और मुझे इस छह महीने के कार्यकाल के अंदर जो कुछ सीखने का मौका मिला, जो कुछ समझने का मौका मिला, मैं आप लोगों से कुछ बातें साझी करना चाहता हूं। मैं आज एक आपके बीच में, मैं आज आपके बीच में एक सांसद के तौर में नहीं आया हूं, एक नेता के तौर पे नहीं आया हूं, एक भाई के तौर पे आया हूं, एक बेटे के तौर पे आया हूं। जब मैंने सांसद बना और मेरे राज्यसभा का चुनाव हुआ तो मेरे को पूरे राज्य से, कई संस्थानों से, सामाजिक संस्थानों से और ब्राह्मण समाज के संस्थानों से न्योता आया। मैंने खुशी खुशी वो सारे न्योते एक्सेप्ट किए। मेरा एक निजी दोस्त मेरे साथ था, उसने मुझसे पूछा कि आप तो विदेश में पढ़े हो, देश दुनिया में घूमे हो, आपने बड़ा व्यवसाय खड़ा किया है, मीडिया में अपना नाम किया है, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रमों में आप जाते हो, आपको समाज के ये छोटे छोटे कार्यक्रम में न्योता मिल रहा है, क्या आप इनमें जाएंगे? तो मैंने उसको बोला कि भाई, मीडिया में अपना नाम कमाने का या सक्षम होने का, सफल होने का क्या अर्थ है अगर आप अपने माता पिता, अपने परिवार और अपने समाज के काम ना आ सकें।
दोस्तों, हमारे पास हमारे इस बात का गौरव होना चाहिए कि हमारे पास ऐसे यशस्वी प्रधानमंत्री और ऐसे यशस्वी मुख्यमंत्री के नीचे हमारे को काम करने का मौका मिल रहा है, उनकी लीडरशिप के अंदर काम करने का मौका मिल रहा है, जो कि देश और दुनिया के अंदर एक नया आयाम पैदा कर रहे हैं।